नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। आपको बता दें कि Swati Maliwal केस में बड़ा अपडेट निकलकर सामने आया है। Swati Maliwal केस में अब पुलिस ने यानी दिल्ली पुलिस ने बड़ा एक्शन लिया है और अब स्पेशल टीम जो है इस पूरे मामले की जांच करेगी। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने, दिल्ली पुलिस ने एसआईटी का गठन किया है। Bibhav Kumar के खिलाफ सबूतों को नष्ट करने की धाराएं जोड़ी गई है और ऐसे में अब इस पूरे मामले की यानी Swati Maliwal के मामले की जांच एसआईटी द्वारा कराई जाएगी। यही नहीं, दूसरी तरफ Swati Maliwal ने भी कई सारे बड़े खुलासे किए हैं कि किस तरीके से इस मामले को दबाने के लिए Swati Maliwal को मेंटली परेशान किया जा रहा है। उनके रिश्तेदारों के गाड़ियों के नंबर लीक किए जा रहे हैं जिससे उनको जान का खतरा हो जाए और ये चीजें, ये सिलसिला यही नहीं रुक रहा है। Swati Maliwal के कई सारे वीडियो, कोई भी प्राइवेट वीडियो हो तो उसे भी मंगवाया जा रहा है ताकि उसे लीक किया जाए और इस पूरे मामले को अलग तरीके से मोड़ दिया जाए। जी हां, बिल्कुल सही सुना आपने। अब इस मामले पर भी प्रतिक्रियाएं आ रही हैं। aam aadmi party इस मामले पर भी अपनी पार्टी का बचाव भी करती नजर आ रही है। क्या है ये पूरा माजरा, आइए विस्तार से जान लेते हैं। तो आपको बता दें कि Swati Maliwal की अगर हम बात करें तो अभी Bibhav Kumar के ऊपर यानी arvind kejriwal के पीए के ऊपर उन्होंने अपने साथ मारपीट करने का आरोप जो है लगाया था, जिसके बाद इस मामले की जांच हो रही थी। और अब इस मामले में अब आपको बता दें कि Swati Maliwal की सीएम हाउस में पिटाई और अभद्रता मामले में महिला सुरक्षा को लेकर कई सारे गंभीर सवाल जो है खड़े किए गए। केस की गंभीरता को देखते हुए दिल्ली पुलिस ने स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम का गठन किया और महिला अधिकारी इसे हेड कर रही है। एडिशनल डीसीपी जो है आपको बता दें कि अजिता चिपलियाला की अगुवाई में तीन इंस्पेक्टर रैंक के अधिकारी मामले की जांच करेंगे। एसआईटी हर उस लिंक को जोड़ने की कोशिश कर रही है जो केस के लिहाज से अहम है और जिन्हें छुपाए जाने के लिए जो है आरोप पीड़ित लगा रही है। इस मामले की जांच अभी भी अब आपको बता दें कि उत्तरी जिले के एडिशनल डीसीपी जो है अजिता चिपल, चिपियला के पास है और इस मामले में आगे भी एसआईटी को लीड करने की जिम्मेदारी जो है सौंपी गई है। इसके अलावा तीन इंस्पेक्टर में से एक सिविल लाइन थाने के एसएचओ भी शामिल है। इसी थाने में केस दर्ज जो है कराया गया था। ये टीम जांच रिपोर्ट सीनियर अफसरों को समय समय पर जो है सौंपती रहेगी। विभव के मोबाइल पर भी एसआईटी टीम की नजर है। arvind kejriwal के PM Bibhav Kumar police custody में है और 19 मई को कोर्ट ने आरोपों के आधार पर पांच दिन की कस्टडी पर भेज दिया गया। इस बीच एडिशनल डीसीपी अब इसे लेकर टीम संग विभव को ले पहले सीएम आवास पहुंचकर विभव को जो है घेर रही है। बताया जा रहा है कि विभव के मोबाइल डाटा को रिट्रीव करने की कोशिश की जा रही है, जिसमें इस केस से जुड़े कई तथ्य हो सकते हैं। संभावना है कि इसे लीड मिल सकती है। पुलिस ने 19 मई को शाम डीवीआर जब्त किया था और इसके जरिए उनकी कोशिश है कि वो सीसीटीवी के ब्लैक पार्ट को निकाल सके, क्योंकि आपको बता दें कि सीएम हाउस का जो ड्राइंग रूम का सीसीटीवी था पूरी तरीके से ब्लैंक था, यानी वहां पर किसी भी तरीके का सीसीटीवी फुटेज जो है वो बरामद नहीं हो पाया, जिसके बाद कई सारे सवाल जो है खड़े हो रहे थे। अब ऐसे में अब एसआईटी का गठन किया गया है ताकि इस मामले में निष्पक्षता से जो है जांच जो है की जा सके, हो सके जांच। अब वही दूसरी तरफ आपको बता दें कि Swati Maliwal ने लंबा चौड़ा पोस्ट लिखा है जहां पर उन्होंने बताया कि किस तरीके से उन्हें मेंटली टॉर्चर करने के लिए क्या क्या हथकंडे aam aadmi party द्वारा अपनाए जा रहे हैं। लेकिन इससे पहले हम आपको बता दें कि सौरभ भारद्वाज ने एसआईटी के गठन को लेकर भी प्रतिक्रिया दी है। aam aadmi party के नेता है सौरभ भारद्वाज, क्या कुछ कह रहे थे जरा एक बार खुद सुनिए।
जी, कल Swati Maliwal ने एक ट्वीट किया को लेकर टारगेट के लिए एक तरह से उन्होंने कहा कि ये लोग झूठ फैला रहे हैं और सबको मैं एक तरह से लॉ सूट फाइल करूंगी, कोर्ट तक मामला लेके जाऊंगी।
देखिए, ये तो अब कुछ महीनों में सामने आ जाएगा। अगर Swati Maliwal aam aadmi party के अंदर रहती हैं तो सबको पता चल जाएगा ये aam aadmi party की थी। और अगर ये किसी और पार्टी के अंदर पहुंच जाती हैं, चाहे किन्हीं भी कारणों से पहुंचे, तो सबको सामने आएगा। दूसरी बात, ये कोई पहला मामला नहीं है। आपको याद होगा बहुत साल पहले Swati Maliwal जी कहीं रात में एक मेन रोड पे खड़ी थी और उसमें एक आदमी ने इनको अपनी कार में खींचने की कोशिश की। इन्होंने ट्वीट भी किया, वीडियो भी डाले। दिल्ली पुलिस ने कुछ किया? दिल्ली पुलिस ने एसआईटी बनाई? दिल्ली पुलिस ने उस आदमी को पकड़ा? कुछ नहीं किया। और भारतीय जनता पार्टी मजाक और बना रही थी। जितने भी प्रवक्ता भारतीय जनता पार्टी के आज बोल रहे हैं, इन सबने Swati Maliwal का मजाक उड़ाया। आज इस मामले में रोज खबर आ रही है कि आज Bibhav Kumar को वहां ले जाएंगे, आज सीएम खर के घर जाएंगे, आज मुंबई लेके जाएंगे, आज एसआईटी बना दी, एडिशनल कमिश्नर पुलिस जो है और चार-चार बड़े अफसर जो हैं बयान लेने स्वाति जी के घर जा रहे हैं। ये सब क्या है? तीन दिन बाद चुनाव है दिल्ली के अंदर, उससे पहले पूरे दिन सुबह से लेकर शाम तक ये टीवी पे अखबारों में जो चल रहा है, क्या स्वाति जी को समझ में नहीं आ रहा? क्या वो, वो राजनीति समझ नहीं रही है? ये सबको समझ में आ रहा है कि कौन करवा रहा है और किसको फायदा ये चीज देगी, और लोगों को भी समझ में आ रहा है। ऐसे लोग कोई बेवकूफ कोई ना है, सबको समझ में आ रहा है।
जैसा कि आपने सुना, उन्होंने Swati Maliwal के पुराने इंसिडेंट का जो है हवाला दिया, जहां पर एक आदमी जो है उन्हें गाड़ी के अंदर खींच रहा था। ये वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था। उन्होंने कहा तब एसआईटी का गठन नहीं हुआ। और उन्होंने कहा कि Swati Maliwal जी कितना सच बोल रही है, कितना झूठ बोल रही है, आम जनता जान रही है, मामले की जांच हो ही रही है, सच सबके सामने आ ही जाएगा। लेकिन अगर Swati Maliwal जी आने वाले समय में किसी भी पार्टी की तरफ झुकती हैं या किसी भी पार्टी को ज्वाइन करती हैं तो आप समझ जाइएगा कि उनका इंटेंशन क्या है। यानी साफ तौर पर सौरभ भारद्वाज अब Swati Maliwal जो कि उनकी पार्टी के साथ शुरुआत से जुड़ी हुई थी, अब उन्हें BJP का एजेंट बताते हुए थक नहीं रहे हैं। अब Swati Maliwal ने एक ट्वीट भी किया, कल का उनका ये ट्वीट है जहां पर उन्होंने अपने साथ हो रहे मेंटल टॉर्चर के बारे में बताया। उन्होंने कहा, कल से दिल्ली के मंत्री झूठ फैला रहे हैं कि मुझ पे भ्रष्टाचार की एफआईआर हुई, इसीलिए BJP के इशारे पर मैंने जो है ये सब किया।
उन्होंने कहा कि ये एफआईआर आठ साल पहले 2016 में हो चुकी थी, जिसके बाद मुझे सीएम और एलजी ने दो बार और महिला आयोग की अध्यक्ष नियुक्त किया। केस पूरी तरह फर्जी है, जिस पर डेढ़ साल से माननीय हाई कोर्ट ने स्टे लगाया हुआ है, जिन्होंने माना है कि पैसे का कोई लेन देन नहीं हुआ। Bibhav Kumar के खिलाफ कंप्लेन देने तक मैं इनके हिसाब से लेडी सिंघम थी और आज BJP एजेंट बन गई हूँ। पूरी ट्रोल आर्मी मुझ पे लगा दी गई है सिर्फ इसीलिए क्योंकि मैंने सच बोला। पार्टी के सभी लोगों को फोन करके बोला जा रहा है कि स्वाति की कोई पर्सनल वीडियो है तो भेजो, लीक करनी है। मेरे रिश्तेदारों की गाड़ियों के नंबर, उनकी डिटेल ट्वीट करवाकर उनकी जान खतरे में डाल रहे हैं। खैर, झूठ ज्यादा देर तक टिक नहीं पाता है, पर सत्ता के नशे में किसी को नीचा दिखाने के जुनून में ऐसा ना हो जाए कि सब सच सामने आए तो अपने परिवार से भी नजरें ना मिला पाओ। तुम्हारे हर फैलाए झूठ के लिए तुम्हें कोर्ट लेके जाऊंगी। तो यहाँ पे Swati Maliwal उन्हें कोर्ट ले जाने की बात भी कह रही हैं, कह रही हैं जिस तरीके से झूठ जो है फैला रही है इसके लिए आपको कोर्ट ले जाऊंगी। आपको बता दें कि अब पर्सनलवीडियो जो है उनके मंगवाए जा रही हैं ताकि उनकी आवाज़ को दबाया जा सके। आतिशी ने कहा था कि Swati Maliwal BJP के इशारे पर काम कर रही हैं और उन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं। और Swati Maliwal ने बताया है कि आठ साल पहले के ये आरोप हैं, आठ साल पहले के ये चीज़ें हैं, अभी की ये चीज़ें नहीं है। जिस तरीके से अभी दिखाने का ये प्रयास किया जा रहा है कि मैंने कोई गुनाह कर दिया, मैंने बहुत सारे, अ, जो है चीज़ें ख़राब कर दी है, पहले मैं लेडी सिंघम थी और आज वक्त के साथ इनके जज्बात भी बदल गए मेरे लिए और चीज़ें भी जो है इनके लिए जो है इनके जो है मेरे लिए बदल गए हैं। और कहीं ना कहीं साफ तौर पर सिचुएशन जो है ये देखने के लिए मिल रहा है, जहाँ पर Swati Maliwal के खिलाफ धड़ल्ले से जो है झूठ फैलाए जा रहे हैं, धड़ल्ले से चीज़ें कही जा रही है, उन्हें मेंटली टॉर्चर जो है किया जा रहा है ताकि इस तरीके से इस मामले को दबाया जा सके। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़ा विस्तार से बताया है कि यह पूरा मामला क्या है, किस तरीके से aam aadmi party के राज्यसभा सांसद Swati Maliwal के मामले में अब एसआईटी जांच करेगी और इस मारपीट की पूरी सच्चाई को बाहर निकालेगी। तो वहीं दूसरी तरफ Swati Maliwal ने खुद पोस्ट करके arvind kejriwal और यूं कहिए कि aam aadmi party की पोल खोली और बताया कि किस तरीके से उन्हें मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है, किस तरीके से उनके पर्सनलवीडियो मंगवाए जा रहे हैं ताकि उसे लीक किया जा सके और उनके रिश्तेदारों के गाड़ियों के नंबर प्लेट भी जो है वायरल किए जा रही हैं ताकि जो है जान का खतरा हो सके। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है विस्तार से बताया कि पूरा मामला क्या है, इस मामले पर आपकी भी जो राय कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर जरूर साझा करिएगा। धन्यवाद।